हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD job में। पीएम श्री केंद्रीय विद्यालय से vacancy जारी हो रही है। लास्ट वीडियो हमने पाँच vacancy जो अलग अलग राज्यों से जारी की गई है, बिल्कुल आप लोगों को बताया है कैसे जो है आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करना है, कैसे फिल करना है, इंटरव्यू में जो है आप लोगों को कैसे रेडी करना है, तो सभी चीज़ें आप लोगों को लास्ट वीडियो देखिएगा, आप लोगों को बताया गया है। अभी जो है और vacancy की बात करेंगे, जो नोटिफिकेशन जैसे ही जारी हो रहे हैं लगातार आप लोगों को वीडियो के माध्यम से बताया भी जा रहा है। तो आप जो है बिल्कुल अपने नज़दीकी जो केवीएस है वहीं पर अप्लाई करेंगे तो आप लोगों के लिए ज़्यादा सही रहेगा, क्योंकि आने जाने का समय जो है वो आप लोगों का बिल्कुल भी जो है वेस्ट नहीं होगा और आप लोगों को यहाँ पर सैलरी के साथ में जो अनुभव मिलेगा काफ़ी जो है आप लोगों को फ्यूचर में काम आने वाला है। तो सबसे पहले जो है पीएम केंद्रीय विद्यालय नंबर वन इंदौर, यहाँ से vacancy जारी हुई है और date आप देख लें कि साक्षात्कार की date जो है कब है, 28 फरवरी और 29 फरवरी को जो है यहाँ पर इंटरव्यू की date है। आप सभी जानते हैं कोई एग्जाम नहीं होगा, फीस आपकी नहीं लग रही है। यहाँ पर जो vacancy जारी हुई है सब्जेक्ट की, तो आप देखें शिक्षकों एवं प्रशिक्षकों, सलाहकार, चिकित्सक, स्टाफ नर्स, विशेष शिक्षक, तो ये बस इतना ही जो है बताया गया है, इसमें इतनी ही vacancy है। दूसरा जो विज्ञापन है उसमें हम देखेंगे number two, KVS number two CPE Itarsi, यहाँ से vacancy है और यहाँ पर 22 फरवरी यानी कल की ही date में आप लोग आ, कल की date तक जो है अपलोड कर लें गूगल फॉर्म को मेन वेबसाइट से, ठीक है। साक्षात्कार का जो आयोजन है वो बताया गया 24 फरवरी 2024 को किया जाएगा। एज आप आ, को बताई गई है, पहले भी मैंने बताई है कि 65 ईयर तक के कैंडिडेट बिल्कुल यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट जो vacancy है केंद्रीय विद्यालय पौड़ी, जो कहाँ है, उत्तराखंड देहरादून, यहाँ पर vacancy है। आ, तो इसमें जो है साक्षात्कार की date जो है वो अलग अलग पोस्ट के लिए 28 और 29 फरवरी है। यहाँ पर जो है मैं आप लोगों के लिए कवर कर देती हूँ क्वालिफिकेशन क्या मांगी जाती है यहाँ पर। तो पीजीटी के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो 50% मार्क्स के साथ आपकी पोस्ट ग्रेजुएशन होनी चाहिए और बीएड भी होनी चाहिए। टीजीटी के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो स्नातक 50% मार्क्स के साथ कम से कम और बीएड की डिग्री, साथ में जो है आपका टेट क्वालिफाई होना जरूरी है, टेट paper टू, ठीक है। आपके राज्य का टेट है। यहाँ पर कई जो केंद्रीय विद्यालय है जहाँ केवल सी टेट मांग रहे हैं जैसे यहाँ पर तो सी टेट या आपके राज्य का टेट कोई भी, ठीक है, सी टेट या फिर आपके राज्य का टेट paper टू क्वालिफाई हो, तो ये आप देख लें, नोटिफिकेशन अच्छे से पढ़ें और उसके बाद ही जो है आप लोग एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करें, क्योंकि बाकी चीजें तो बिल्कुल सेम हैं जो भी शैक्षिक योग्यता मांगी गई है। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए पोस्ट ग्रेजुएशन सब्जेक्ट में प्लस बीएड होना चाहिए। टीजीटी के लिए आपके पास जो है स्नातक प्लस बीएड और plus TET paper two qualify होना चाहिए। अगर आप प्राथमिक शिक्षक के लिए अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर आपके पास जो है ट्वेल्थ के साथ में दो साल का आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए, या फिर 50 प्रतिशत अंकों के साथ सीनियर सेकेंडरी या प्रारंभिक शिक्षा में चार वर्षीय स्नातक। तो प्राथमिक शिक्षक के लिए प्राइमरी लेवल का जो डिप्लोमा डिग्री होता है वही लोग आवेदन कर पाएंगे। सी टेट या टेट जो है आपका मांगा जाता है, ये आप देख लें, क्योंकि कई केंद्रीय विद्यालय में केवल सी टेट ही जो है कैंडिडेट एलिजिबल है। ठीक है, यहाँ पर जो है टेट, स्टेट टेट भी चल जाएगा। उसके बाद कंप्यूटर निदेशक के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपके पास डिग्री या डिप्लोमा है कंप्यूटर में तो बिल्कुल आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, कर सकते हैं। किसी भी सब्जेक्ट में आपने पोस्ट ग्रेजुएशन की हुई है और आपके पास डिप्लोमा है कंप्यूटर का तो आप बिल्कुल अप्लाई कर पाएंगे। इसके अलावा ऐसे कैंडिडेट तो कर ही सकते हैं, BTech computer science, BE, BCA, MTech computer science, MSc computer science, ये तो करेंगे ही। लेकिन ऐसे कैंडिडेट जिनके पास केवल डिप्लोमा है कंप्यूटर में और ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन किसी भी सब्जेक्ट में की है तो कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर के लिए बिल्कुल यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। गेम्स टीचर के लिए जो है बीपीएड आपका होना चाहिए। योगा के लिए आपका एक वर्षीय प्रशिक्षण ग्रेजुएशन के साथ में होना चाहिए योग में। नर्स के लिए जो है नर्सिंग डिप्लोमा और काउंसलर के लिए, परामर्शदाता के लिए बीए या बीएससी आपने psychology में किया हो, साथ में आपके पास जो काउंसलिंग का डिप्लोमा। स्पेशल एजुकेटर के लिए स्नातक के साथ में बीएड विशेष प्रशिक्षक में होना चाहिए। तो ये तो क्वालिफिकेशन है, आप किसी के लिए भी आवेदन करें तो क्वालिफिकेशन तो समान रहती है, सैलरी भी जो है वो सभी में समान रहती है। लास्ट वीडियो देखिएगा, सारी चीजें कवर की गई है। अब देख लेते हैं नेक्स्ट vacancy जो कि ये हमने कवर कर ली थी। नेक्स्ट vacancy पीएम श्री केंद्रीय विद्यालय नंबर फाइव भटिंडा, भटिंडा पंजाब से vacancy है। तो इस तरीके का फॉर्म है यहाँ पर और इसमें जो date है 23 फरवरी 2024 है। रजिस्ट्रेशन साढ़े नौ बजे से स्टार्ट हो जाएंगे। PGT English, Hindi, maths, physics, chemistry, biology, economic, geography, history, commerce, TGT में English, Hindi, maths, science, social science, Sanskrit की vacancy है।
और भी vacancy है, पीजीटी कंप्यूटर साइंस की है, कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर की है, काउंसलर की, योगा, म्यूजिक, स्पोर्ट्स टीचर्स की vacancy है, डांस टीचर की है, स्पेशल एजुकेटर टीचर की vacancy है, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे ही आप आते हैं, नोटिफिकेशन देखते हैं जब आप भटिंडा कैंट केवीएस विद्यालय नंबर फाइव का, तो यहाँ पर आप लोगों को click here to register, register करना होगा, यहाँ पर ये बताया गया है, ठीक है। तो रजिस्टर कर लेंगे। बाकी जो है बहुत ही सिंपल तरीके से जो है आप लोगों को यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म मिल ही रहा है, तो उसे आप लोग डाउनलोड कर लेंगे। कैसे डाउनलोड करना है लास्ट वीडियो में ये भी मैंने आप लोगों को बताया है। कई जो एडवर्टीजमेंट ऐसे हैं केवीएस के कि उनके नीचे जैसे इसमें नहीं दिया हुआ है आपका एप्लीकेशन फॉर्म, तो आप लोगों को मेन वेबसाइट पर बिल्कुल अलग से ही जो है मिल जाएगा, ठीक है। लिंक आप लोगों को बिल्कुल दिए ही जा रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। पीएम श्री केंद्रीय विद्यालय नंबर टू सतना से vacancy है ये, और सतना जो है वो मध्य प्रदेश में है। पीजीटी में यहाँ पर physics, chemistry, maths, biology, computer science, Hindi, English की है। TGT में science, math, Hindi, English, social science, Sanskrit की है। तो जल्दी से मैं कवर कर देती हूँ। पीआरटी की vacancy है, बाल वाटिका टीचर्स की बिल्कुल vacancy है, तीन तीन vacancy है बाल वाटिका टीचर्स की, जहाँ एनटीटी कोर्स किए हुए कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। Yoga coach, special educator, computer instructor, counsellor, staff nurse, सभी की vacancy आ रही है, ठीक है। तो यहाँ लिखा है आवेदन फॉर्म जो है आप लोगों को मेन वेबसाइट पर मिल जाएगा। इसमें जो है 6 मार्च 2024 को इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा। अगला देखें KVS number two Salt Lake Kolkata. तो कोलकाता के जो है कैंडिडेट यहाँ पर देख लें, 24 फरवरी 2024 को जो है साक्षात्कार आयोजित किया जाएगा प्राइमरी, TGT, PGT सभी टीचर्स का। तो ऑल सब्जेक्ट है, इसीलिए इन्होंने केवल इतना ही लिख दिया है, प्राथमिक, स्नातक और स्नातकोत्तर शिक्षक। नहीं, नीचे है सब्जेक्ट है, आप देखें पीजीटी में English, Hindi, maths, physics, chemistry, biology, history, geography, commerce, economics, computer science. TGT में Sanskrit, Hindi, English, social science, maths, science. PRT music में भी है और पीआरटी में जो है सभी सब्जेक्ट और साथ में बाल वाटिका teachers, computer instructor, expert coach जैसे sports, yoga, art, dance, special educator. इसके अलावा अदर vacancy है डॉक्टर, नर्स, काउंसलर की। तो 24 फरवरी सैटरडे के दिन पीएम श्री केंद्रीय विद्यालय नंबर टू सॉल्ट लेक, यहाँ पर आप लोगों को रजिस्ट्रेशन के लिए पहुँचना होगा। सिंपल है, कुछ नहीं करना है। जैसे 24 फरवरी 2024 को आप लोगों को सबसे पहले मेन वेबसाइट से एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करके फिल करना है, अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट और एक फोटोकॉपी जरूर करानी है, साथ में लेकर चले जाएँ। एड्रेस जो है वो यही है, यहाँ पर जाना है आप लोगों को और पहले रजिस्ट्रेशन होगा, उसके बाद जो है आ, कुछ ही घंटे बाद जो है आप लोगों का इंटरव्यू रहेगा। तो कुछ नहीं करना है, सिंपल जो है आप लोगों को फॉर्म मेन वेबसाइट पर मिल जाएगा, फॉर्म जो है वो डाउनलोड कर लें। और जैसे इस एडवर्टीजमेंट के नीचे कोई भी फॉर्म नहीं दिया हुआ, ठीक है, डिटेल दी हुई है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। और भी पढ़ लें अगर किसी को नहीं समझ में आ रहा है, क्योंकि मैं आप लोगों को बताती ही रहती हूँ। यहाँ पर फॉर्म नहीं दिया गया है तो आप लोगों को मेन वेबसाइट पर मिल जाएगा। सभी के लिंक आप लोगों को जरूर शेयर किए जाएंगे। आप अपना एक इंट्रो जरूर तैयार करके ले जाएं अच्छा सा, इंग्लिश हिंदी दोनों में, ताकि आप लोग जिसमें भी कंफर्टेबल हैं, हिंदी में है तो हिंदी में इंटरव्यू दें, ठीक है। ऐसा नहीं करना है कि आप लोगों को इंग्लिश जो है नहीं आप सही से बोल पा रहे हैं और आप लोग जो है थोड़े बहुत वर्ड इंग्लिश के यूज़ कर सकते हैं, बट हिंदी में अगर आप देना चाहें तो हिंदी में भी दे सकते हैं। एसएसटी जो है आप लोगों की सभी जानते हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों में चलती है केन्द्रीय विद्यालय में, तो इस वजह से हिंदी मीडियम के कैंडिडेट, इंग्लिश मीडियम के कैंडिडेट दोनों ही जो है यहाँ पर एलिजिबल हो जाते हैं। तो दोबारा से मैं बता देती हूँ, पिछले वीडियो में हम पांच vacancy के बारे में बात कर चुके हैं, अलग-अलग स्कूलों की बात हमने की, अलग-अलग राज्य की। इस वीडियो में भी जो है छह vacancy की बात की है। एक तो vacancy आई है KVS to Salt Lake Kolkata, दूसरी vacancy सतना मध्य प्रदेश की, तीसरी vacancy भटिंडा की है, उसके बाद जो है चौथी उत्तराखंड पौड़ी की vacancy है, इटारसी की vacancy है, उसके बाद इंदौर मध्य प्रदेश की vacancy है, ठीक है। तो ये vacancy हमने कवर कर ली है और आप लोग मेरा मानिए कि आप नज़दीकी केवीएस में जहां भी आप रहते हैं नज़दीकी केवीएस में ही अप्लाई करें, ताकि आप लोगों का समय भी बर्बाद ना हो आने जाने में। आप लोगों को जो है काफ़ी यहाँ पर समझने को बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी। जब परमानेंट vacancy आएगी तो आप मानिए कि इंटरव्यू में आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.